इसी तरह हम जनधन खाते में हमारे उज्ज्वला गैस कनेक्शन का पैसा आया है नहीं आया है की जानकारी भी जान सकते हैं। तो जुड़े रहें DK Hindi news YouTube channel से। साथ ही आप गूगल में सर्च कर सकते हैं DK Hindi news dot com. जी हाँ, वेबसाइट जिसमें आपको गूगल में लिखना होगा W W dot D K Hindi news dot com, जिसमें आपको उज्ज्वला पैसा खाता खातों में जमा, कोरोना सब्सिडी पैसों पैसा खातों में आ गया जाने मोबाइल से की बड़ी जानकारी मिलेगी। जिस पे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दे रखे हैं उन पर भी क्लिक करके आप जान सकते हैं इन बड़ी योजनाओं को कि क्या है पूरी जानकारी। दोस्तों, जैसा कि आज कल 21 दिन का लॉकडाउन चल रहा है, सब घरों में बैठे हुए हैं, तो हम बताने जा रहे हैं इसी लिए एक ऐसी बड़ी खबर कि विधवा पें-, पेंशन का पैसा आपके खाते में आया है या नहीं, घर बैठे मोबाइल से ही करें चेक। ये है तरीका। तो क्या है तरीका? How to check subsidy online. लेकिन इससे पहले सब्सक्राइब कर ले DK Hindi news YouTube channel को। जी हाँ, खाते में पैसे ट्रांसफ़र हुए या नहीं, खाता धारक अक्सर बैंकों के चक्कर लगाकर इसकी जानकारी जुटाते हैं। क्या आपको पता है खाता धारक घर बैठे ही खातों में खातों में पैसे ट्रांसफ़र किए गए हैं या नहीं, इसकी जानकारी कर सकते हैं। तो देखिए कि how to check subsidy online. केंद्र सरकार कोरोना वायरस और लॉकडाउन के बीच गरीबों को आर्थिक मदद कर रही है। सरकार ने विधवा पेंशन खाता धारकों के खातों में पेंशन ट्रांसफ़र की है। खाता खातों में हजार रुपये ट्रांसफ़र कर रही है। खातों में पैसे ट्रांसफ़र हुए या नहीं हुए, बैंकों के चक्कर लगाकर इसकी जानकारी जुटा रहे हैं। लेकिन क्या आपको पता है, घर बैठे ही आपको यह जब जानकारी लग सकती है कि खाते में पैसे ट्रांसफ़र हुए कि नहीं। इसके लिए आपको कुछ स्टेप्स को फॉलो करना होगा, जैसा कि इसके साथ ही आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके भी जान सकते हैं ये बड़ी खबर। तो आपको बता दें कि इसके लिए आपको कुछ स्टेप्स को फॉलो करना होगा और एक सरकारी portal P F M S public financial management system के जरिए आप आसानी से सब्सिडी अमाउंट की जानकारी हासिल कर सकेंगे। सबसे पहले आपको लिंक पर क्लिक करना होगा, जो कि लिंक दिया हुआ है P F M S dot N I C dot in oblique new default home dot A S P X पर क्लिक करें। वित्त मंत्रालय की P F M S website open होगी। यहाँ पर आपको नो योर पेमेंट पर क्लिक करना है।
जी हाँ, इसके बाद आपको अपना बैंक का नाम दर्ज करना होगा, अकाउंट नंबर दर्ज करना होगा, जो कि आपका पेंशन खाता जुड़ा है हुआ है वही अकाउंट नंबर दर्ज करना है। अकाउंट नंबर कंफर्म करने के लिए एक बार फिर दर्ज करना होगा। कैचअप कोड जो कि कोड दिखाए रहे हैं वह दर्ज करना होगा। इसके बाद आपको सर्च बटन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद खाते में कितनी और कहां-कहां से पैसा आया है इसकी जानकारी आपको मिल जाएगी। बता दें कि P M F P M S public financial management software है और इसके जरिए सब्सिडी का पैसा खाते में ट्रांसफ़र किया जाता है। जी हाँ दोस्तों, तो ये थी बड़ी खबर। इसी के साथ सब्सक्राइब कर ले DK Hindi news YouTube channel को, ताकि मिलते रहे आपको और भी जनधन खातों में और किसान योजनाओं की बड़ी जानकारी।